प्रिय पाठकों, JPSC की मुख्य परीक्षा के लिए निर्धारित इतिहास विषय के पाठ्यक्रम के अंतर्गत जो सिलेबस आप तक पहुंचाए गए हैं, जिसे आपको मुख्य परीक्षा की तैयारी में पढ़ना होगा, उसके अंतर्गत बी हिस्से में अर्थात खंड का खा में मध्यकालीन भारत का इतिहास आपको पढ़ना है। उसी में कई शीर्षक आपको पढ़ने हैं। उसके अंतर्गत एक शीर्षक जो आपके सिलेबस में दर्ज है उसे मैं आप तक रखने की कोशिश करूँगा और उससे संबंधित किस तरह के प्रश्न पूछे जाएँगे और उसकी व्याख्या में कैसी होनी चाहिए जिसे आप मुख्य परीक्षा में बेहतरीन तरीके से लिख सकें, इसको मैं आप आपके साथ साझा करने जा रहा हूं। तो प्रश्न संभावित रूप से ऐसा हो सकता है कि मुगल काल की में जो आर्थिक दशाएं थी, अर्थात मुगल काल जो बाबर से लेकर के औरंगजेब और उसके बाद के परवर्ती शासकों का जो कालखंड था, उस वक्त जो आर्थिक दशाएं थी उसका विश्लेषण प्रस्तुत करें। इस तरह का प्रश्न हो सकता है कि आपको शॉर्ट नोट्स के जरिए भी पूछा जाए या फिर दीर्घ उत्तरीय संदर्भ में भी पूछा जाए। चाहे जैसा भी हो, आपकी प्रस्तुति में कुछ बातों का क्रमवार विवरण आवश्यक है जिससे आप परीक्षा को संतुष्ट कर सकें। चलिए इसके जवाब में आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। तो आप लिखते हैं कि mughal kalin आर्थिक जीवन की जानकारी हमें आईने अकबरी तथा विदेशी लेखकों के संस्मरण संस्मरणों से हमें प्राप्त होती है। और जहां तक आईने अकबरी की बात है कि आईने अकबरी में रबी अर्थात बसंत के ऋतु पर बोए जाने वाले 16 फसलों एवं खरीफ के 25 किस्म के फसलों से के प्राप्त होने वाले राजस्व का विस्तृत विवरण मिलता है। कुल मिलाकर के अभी जो मैं व्याख्या आपके समक्ष रखने जा रहा हूं उसमें इस आर्थिक दशाओं के विश्लेषण में आपको कृषि, उद्योग, व्यापार, विनिमय इत्यादि जिन बिंदुओं पर मुगल काल की आर्थिक दशाएं केंद्रित थी उसका विवरण आपको प्रस्तुत करना है। तो आगे आप लिखते हैं, विशेषकर अकबर के समय में, कि अकबर के समय में आगरा के निकट बयाना नामक जगह है और गुजरात का जो सरखेज नामक जगह है जो अहमदाबाद के निकट है, उसके उसके आसपास जो है नील की खेती की जाती थी और वो सर्वोत्तम किस्म का नील उस क्षेत्र विशेष में उत्पादित किया जाता था। कृषि के संदर्भ में अपनी बात आगे लिखते हुए आप पढ़ते हैं कि खेती के विस्तार और बेहतरी के लिए मुगल बादशाहों ने किसानों को बढ़ावा दिया था, अर्थात किसानी को काफी बढ़ावा दिया था और इसके लिए उन्होंने उनकी ओर से तकावी नामक एक प्रकार का ऋण भी वितरित किया जाता था किसानों को।
मुगल काल में नई भूमि को कृषि युग, कृषि योग्य बनाने के लिए बनकटी नामक एक प्रकार से एक तरीका अपनाया गया था, जिससे अधिक से अधिक भूमि को कृषि योग्य बनाया जा सके। मुगलकालीन कृषक वर्गों की मैं बात करूँ तो कृषक वर्ग को स्पष्ट रूप से तीन वर्गों में बांटा गया था। खुदकास्थ, दूसरा पाहीकास्थ और तीसरा मुजाहिरीन। तो ये जो तीन संवर्ग जो किसान कृषकों के बांटे गए थे, इनके एक विशेष कार्य क्षेत्र थे। जैसे खुदकास्त जो हुआ करते थे, वे खेतीहर किसान हुआ करते थे, जो उसी गाँव में, उसी गाँव की भूमि में रहते थे जहाँ के वो निवासी होते थे। कुल मिलाकर के वे उस खुदकास्त किसानों को अपनी ज़मीन पर वंशानुगत अधिकार प्राप्त था और उसे मालिक ए ज़मीन कहा जाता था। ये मुगल काल की बात हो रही है। जहाँ तक पाहीकास्त की बात है, पाहीकास्त में वे किसान होते थे जो दूसरे के गाँव में अस्थायी रूप से जाकर के बटाईदार के रूप में काम करते थे। और जहाँ तक मुजाहिरीनों की बात है, मुजाहिरीन कृषकों के पास इतनी कम भूमि होती थी कि वे उस भूमि पर अपने परिवार के कुल श्रम का उपयोग तक नहीं कर पाते थे। तो ये थी आपको आर्थिक दशाओं के संदर्भ में कृषि को केंद्रित करके आपकी व्याख्या। अब आपकी व्याख्या उद्योग को केंद्रित करके होनी चाहिए। अर्थात अगले पैराग्राफ में आप लिखते हैं कि मुगल काल में सूती कपड़ा उद्योग और रेशम वस्त्र उद्योग का एक अभूतपूर्व विकास हुआ था। भारत में निर्मित कपड़ों को केलिको के नाम से जाना जाता था। बंगाल राज्य विशेष रूप से कसाधिकार, कसीदाकारी मलमल वहाँ तैयार किए जाते थे। और जहाँ तक अन्य उद्योगों के क्रम में आप आगे लिखते हैं कि भारत में तंबाकू, है ना, तंबाकू का जो आगमन होता है वो 1604 और 1605 ईस्वी के कालखंड में तंबाकू भारत में पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया था। जहाँ तक चमड़े के उद्योगों की बात है तो चमड़े से बनी हुई वस्तुओं को बनाने का उद्योग भी उस वक्त चलन में था। और उन चमड़ों के द्वारा उत्पादित वस्तुओं में घोड़े की काठी, लगाम, घी और तेल की कुप्पियाँ बनाई जाती थी। मुगल काल में इसके अलावा चमकीले कागज़ का भी निर्माण होता था। और शक्कर उस समय, विशेष रूप से शक्कर की मैं बात करूँ, ये विदेशों से विदेशों को निर्यात की जाती थी। हालाँकि इसके अलावा काली मिर्च, मसाले, अफीम इत्यादि भी निर्यात किए जाते थे। आगे आप लिखते हैं कि यूरोपीय देशों में से आयात के संदर्भ में कि यूरोपीय देशों से बढ़िया किस्म के शराब और कांच का बर्तन, इसके अलावा सोना, चांदी इत्यादि मंगवाए जाते थे। तो इस तरह से मुगल काल के कालखंड में आर्थिक दशाओं का वर्णन आप लिख रहे हैं। जहाँ तक चीन की बात है तो चीन से भी उस वक्त हमारे मतलब रिश्ते थे, है ना? अर्थात व्यापारिक रिश्ते चीन के साथ भी थे। उस क्रम में चीन से कच्चा रेशम, ईरान से आ, कहा जाए गलीचे और अरबी घोड़े तक मंगवाए जाते थे। हमारे झारखंड की बात करें तो झारखंड और गोलकुंडा से, है ना, हीरा तक मंगवाया जाता था। और इसके बाद यदि व्यापारियों की बात करूँ तो व्यापारियों के माल एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचाने के लिए मुगल काल में, चाहे मैं हुमायूं की बात करूँ, चाहे अकबर की बात करूँ, चाहे शेरशाह की बात करूँ, चाहे अकबर अकबर विशेषकर अकबर तक, तो अकबर तक और अकबर से लेकर औरंगज़ेब तक भी बात कर ली जाए तो औरंगज़ेब तक मुगल बादशाहों ने सड़कों की सुरक्षा व्यवस्था पर भी विशेष ध्यान दिया था। इसके अलावे हमारा जो व्यापार होता था उस वक्त मुगलों का, वो उत्तर पश्चिमी भारत का जो उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र था उसमें दो स्थल मार्ग थे, जैसे कि लाहौर से काबुल और फिर मुल्तान से कांधार तक। तो इस दिशा में भी व्यापारिक रास्ते खुले हुए थे। और जहाँ तक वाणिज्य और व्यापार की बात है, अगले पैराग्राफ में आप लिखते हुए आगे बढ़ते हैं कि मुगल काल में थोक व्यापारियों को सेठ, बोहरा और मोदी के, के नाम से जाना जाता था, जबकि खुदरा व्यापारियों को वणिक कहा जाता था। इसी तरह दक्षिण भारत में चेट्टी समाज जो था वो व्यापारिक गतिविधियों का एक मुख्य आ, माना जाता था समाज जो व्यापारिक गतिविधियों में अपने आप को संलग्न रखता था। आगे आप लिखते हैं कि मुगल काल में जो व्यापारी किसी गाँव में व्यापार के उद्देश्य से अस्थायी रूप से रहते थे, उन्हें बिछैती या बछायत की संज्ञा दी जाती थी। आगे वस्तु विनिमय की भी थोड़ी बात कर ली जाए तो वस्तु विनिमय का माध्यम उस वक्त हुंडी हुआ करता था। ये एक प्रकार का अल्पकालिक अल्पकालिक ऋण पत्र होता था, जो एक प्रकार से कहा जाए कि वो चिट्ठी होती थी जिसका भुगतान एक निश्चित अवधि के बाद कुछ कटौती करके कर लिया जाता था। अकबर के शासन की बात करूँ तो उस काल में एक और यूँ कहिए कि एक प्रकार का कर जो आज की तारीख में टोल टैक्स के रूप में हमें जाना जाता है, उसे अकबर के समय में रहदारी कहते थे, उसे अकबर ने अवैध घोषित कर दिया था या फिर कहें कि रद्द कर दिया था। थोड़ी सी चर्चा आपके व्याख्यान में उस वक्त वस्तुओं के मूल्य पर भी होनी चाहिए कि किस प्रकार बाज़ार में वस्तुएँ बिकती थीं या उनकी कीमतें क्या होती थी, क्योंकि आर्थिक दशाओं को बताने में इसकी व्याख्या भी आवश्यक है। तो आप लिखते हैं कि मुगल काल में दैनिक जीवन में उपयोग की जाने वाली वस्तुएँ जनरली या यूँ कहा जाए सस्ती होती थी। जैसे अकबर के समय में विशेषकर गेहूँ एक रुपये बारह मन, एक रुपये में बारह मन मिलता था, जबकि जौ एक रुपये में अठारह मन मिलता था।
इसी तरह से बढ़िया चावल दस एक रुपए में दस मन मिला करता था। नमक उसी क्रम में देखा जाए तो सोलह मन मिला करता था। और एक रुपए में अगर दूध की बात करूँ तो एक रुपए का चवालीस सेर उस समय दूध मिलता था। तो उस हिसाब से देखा जाए तो साधारण मनुष्य की आवश्यकताएँ चूँकि उस वक्त सीमित थी, इस स्थिति में उनका जीवन एक तरह से संतुष्ट रहता था। कुल मिलाकर इतिहासकारों का मानना है कि इस कालावधि में कृषकों के लिए या निम्न आय वर्गों के लिए भी जो जीवन जो था वो सरल था, अर्थात उन्हें सस्ती चीज़ें मिला करती थी। तो इस तरह से समस्त मुगल काल के कालखंडों में, विभिन्न शासकों के कालखंडों में, विशेषकर अकबर के काल से लेकर औरंगज़ेब के कालखंडों में, यदि आप आर्थिक दशाओं का मूल्यांकन करते हैं तो इससे आप पता लगता है कि कृषि, व्यापार और अन्य उद्योगों में मुगल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था ने एक प्रकार से वर्तमान उस तत्कालीन समाज को एक नया आयाम दिया था। तो यदि आप उक्त बातों को बिंदुवार और क्रमबद्धता देते हुए यदि आप अपनी व्याख्यान को परीक्षा हॉल में लिखित स्वरूप देते हैं तो तय मानिए कि आपकी परीक्षा में आपकी प्रस्तुति अच्छी मानी जाएगी और वो संतोषजनक होगी। तो आज मैंने उस शीर्षक को केंद्रित करते हुए कुछ आपके समक्ष रखने की कोशिश की। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा यह व्याख्यान पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा यह व्याख्यान पसंद आया आता है तो मैं नियमित रूप से आप तक इसी तरह के सिलेबस को केंद्रित करके अन्य विषयों पर भी वीडियोस बना करके आप आप तक सामग्री पहुँचाने की कोशिश करूँगा। आपको यदि अच्छा लगता है मेरा वीडियो तो आप उसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें। जल्द ही मैं नए वीडियोस के साथ आप तक उपस्थित रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।